नमस्कार, आज के हिंदी समाचार में आप सभी का स्वागत है। सबसे पहले मुख्य समाचार। SAIL राउरकेला इस्पात संयंत्र के स्टील मेल्टिंग शॉप दो को वर्ष 2023-24 की पहली तिमाही में सबसे अधिक निकट चूक मामलों की रिपोर्ट करने पर प्रशस्ति पत्र हासिल। SAIL राउरकेला इस्पात संयंत्र द्वारा पिछले आठ वर्षों से प्रति स्कूली दिवस पर उनतालीस हजार से अधिक स्कूली विद्यार्थियों को पौष्टिक मध्याह्न भोजन प्रदान। और हमारी आज़ादी का अमृत महोत्सव श्रृंखला में आज के शख्सियत हैं पंडित गोदावरीश मिश्र। अब समाचार विस्तार से। SAIL राउरकेला इस्पात संयंत्र के स्टील मेल्टिंग शॉप दो विभाग को चालू वित्त वर्ष 2023-24 की पहली तिमाही में सबसे अधिक संख्या में बाल बाल बचे मामलों की रिपोर्ट करने के लिए कार्यपालक निदेशक वर्क्स श्री एस आर सूर्यवंशी ने एक प्रशंसा पत्र प्रदान किया। मुख्य महाप्रबंधक एसएमएस दो श्री टी पी शिवशंकर, वरिष्ठ प्रबंधक एवं डीएसओ एसएमएस दो श्री एस सी महाराणा और महाप्रबंधक सुरक्षा इंजीनियरिंग विभाग श्री अवकाश बेहरा ने कार्यपालक निदेशक वर्क्स के सम्मेलन कक्ष में 22 जुलाई 2023 को आयोजित एक कार्यक्रम में प्रशस्ति पत्र ग्रहण किया। टीम के अथक प्रयासों के कारण चालू वित्त वर्ष की पहली तिमाही में लगभग इकसठ नियर मिस मामलों की रिपोर्टिंग हुई। RSP ने अपने परिचालन में लगातार सुरक्षा को प्राथमिकता दी है और दुर्घटना मुक्त कार्यस्थल बनाने के लिए समर्पित है। इस उद्देश्य से इस्पात संयंत्र ने परियोजना निश्चय के तहत एक व्यापक बहुआयामी दृष्टिकोण अपनाया है, जिसका उद्देश्य संगठन के भीतर समग्र सुरक्षा की संस्कृति को स्थापित करना है। परियोजना निश्चय के तहत विभिन्न पहलुओं के बीच कर्मचारियों और विभागों को लगभग नियर मिस मामलों की तुरंत रिपोर्ट करने के लिए प्रोत्साहित किया जाता है। ये सक्रिय दृष्टिकोण संभावित खतरों की पहचान करने में मदद करता है और दुर्घटनाओं को घटित होने से पहले रोकने के लिए ठोस सुधारात्मक उपायों के कार्यान्वयन की सुविधा प्रदान करता है। नियर मिस मामलों का विस्तार से विश्लेषण करने की प्रक्रिया मूल कारणों की पहचान करने और अंतराल को पाटने में सहायता करती है, जिससे पुनरावृत्ति की संभावना कम हो जाती है। कर्मचारियों द्वारा नियर मिस घटनाओं की निर्बाध और कुशल रिपोर्टिंग सुनिश्चित करने के लिए RSP इंटरनेट पोर्टल और कर्मी मित्र ऐप में रक्षक नियर मिस घटना पोर्टल और निश्चय पोर्टल में सुविधाएं और लिंक प्रदान किए गए हैं। ये उपयोगकर्ता अनुकूल प्लेटफॉर्म नियर मिस रिपोर्ट को त्वरित और आसानी से प्रस्तुत करने, सुरक्षा रिपोर्टिंग सक्रिय को सुव्यवस्थित करने और सतर्कता और जिम्मेदारी की संस्कृति को बढ़ावा देने की सुविधा प्रदान करते हैं। परियोजना नियर मिस जैसे RSP की पहल और विशिष्ट प्रयासों को मान्यता प्रदान करने का क्रम निरंतर सुधार की सुरक्षा केंद्रित संस्कृति को विकसित करने में सक्षम रहेगा। प्रत्येक कर्मचारी में जिम्मेदारी की भावना पैदा करने के साथ इस्पात संयंत्र एक सुरक्षित कार्यस्थल बनाने और दुर्घटना मुक्त इस्पात उत्पादन में उद्योग का नेतृत्व करने के लिए दृढ़ संकल्पित है। SAIL Rourkela इस्पात संयंत्र उड़ीसा सरकार और अक्षय पात्र फाउंडेशन के सहयोग से प्रत्येक स्कूल दिवस पर बिसरा और लाठीकटा ब्लॉक के साथ साथ राउरकेला नगर पालिका क्षेत्र के 327 विद्यालयों में उनतालीस हजार से अधिक विद्यार्थियों को पौष्टिक मध्याह्न भोजन प्रदान कर रहा है। वर्ष 2015 से शुरू हुई इस परियोजना ने आठ साल पूरे कर लिए हैं और हर साल विद्यार्थी के कई बैच स्कूल से पास हो रहे हैं। RSP की सीएसआर पहल के तहत शुरू की गई प्रमुख परियोजना का उद्देश्य भूख को खत्म करना, भूख और गरीबी के कारण स्कूल छोड़ने की संख्या को कम करना और बच्चों में कुपोषण की समस्या का समाधान करना है। भोजन में अलग अलग दिनों में चावल के साथ साथ विभिन्न प्रोटीन युक्त खाद्य पदार्थ जैसे चना डालमा, राजमा, बरबट्टी, आलू मटर पनीर, आलू मटर सोयाबीन और मिलीजुली सब्जी शामिल रहते हैं। खीर और अचार भी नियमित रूप से दिया जाता है। बड़े आकार के स्टेनलेस टिफिन बॉक्सों में प्रदान किए जाने वाले गर्मा-गर्म भोजन अनुकूलित इंसुलेटेड वैन में 60 किलोमीटर के दायरे में विभिन्न स्कूलों में पहुंचाया जाता है। परोसे जाने वाले भोजन की गुणवत्ता और पोषण तत्व सुनिश्चित करने के लिए पर्यवेक्षकों द्वारा समय-समय पर उसका परीक्षण किया जाता है। इसकी आपूर्ति के लिए SAIL RSP द्वारा सेक्टर सात में एक अत्याधुनिक केंद्रित रसोई घर स्थापित किया गया है। इसमें बॉयलर, एक चावल साफ करने की मशीन, एक कोल्ड स्टोरेज, उपयुक्त बर्तन, कन्वेयर बेल्ट, पैकिंग और सफाई सुविधाएं शामिल हैं। SAIL Rourkela इस्पात संयंत्र चल रहे आज़ादी का अमृत महोत्सव समारोह को चिन्हित करने के लिए उड़ीसा की प्रतिष्ठित हस्तियों पर समाचारों की एक श्रृंखला प्रस्तुत कर रहा है। आज हम प्रखर स्वतंत्रता सेनानी और देशभक्त पंडित गोदावरीश मिश्र की पुण्यतिथि पर उनकी अदम्य भावना को नमन कर रहे हैं। भारत की स्वतंत्रता के प्रति उनकी अटूट प्रतिबद्धता के लिए याद किए जाने वाले स्वतंत्रता संग्राम के दौरान पंडित मिश्रा के वीरतापूर्ण योगदान ने इतिहास के पन्नों में एक अमिट छाप छोड़ी है। 26 अक्टूबर 1886 को खोर्धा जिले के श्रीनिवासपुर शासन बानपुर में जन्मे पंडित गोदावरीश मिश्र का प्रारंभिक जीवन राष्ट्रवादी उत्साह की गहरी भावना से प्रेरित थे। उन्होंने दमनकारी ब्रिटिश शासन के खिलाफ विरोध प्रदर्शन आयोजित करने, नागरिक अधिकारों की वकालत करने और जनता को संगठित करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। उनकी अखर नेतृत्व और उद्देश्य के प्रति समर्पण ने उन्हें साथी स्वतंत्रता सेनानियों के मध्य एक सम्मानित व्यक्ति बना दिया और वे जनसमूह के बीच प्रतिरोध भावना की चिंगारी जलाने में सफल रहे।
जीवन भर वे सामाजिक न्याय और समानता के लिए आवाज उठाते रहे। पंडित गोदावरीश मिश्र ने 1913 में सत्यबाड़ी स्कूल में एक शिक्षक के रूप में अपना शानदार करियर शुरू किया और अपने ज्ञान और आदर्शों से युवा दिमागों में छा गए। बाद में उन्होंने सिंहभूमि के जिले चक्रधरपुर हाई स्कूल के प्रधानाध्यापक रूप के रूप में कार्य किया, जहां उन्होंने उत्साहपूर्ण उड़िया भाषा और उसकी समृद्ध सांस्कृतिक जड़ों की रक्षा की। सत्यवादी युग के पंचसखा में से एक रूप में पंडित गोदावरीश मिश्र का जीवन और कार्य उड़ीसा और राष्ट्र के लोगों के लिए प्रेरणा का प्रतीक बने हुए हैं। जब उन्होंने द समाज के लिए संपादक की भूमिका निभाई और 1924 में बानापुर से प्रकाशित लोकमुख पत्रिका के संस्थापक के रूप में काम किया तो उनकी साहित्यिक प्रतिभा चमक उठी। उनकी मनमोहक कविताएं, जिनमें कालीजय और किलशय शामिल हैं, और उनकी अंतर्दृष्टिपूर्ण आत्मकथा अर्धशताब्दी रो उड़ीसा और तहिरे मोस्थानो उड़िया साहित्य के लिए कालातीत उपहार बन गई और पीढ़ी दर पीढ़ी पाठकों को मंत्रमुग्ध करता रहा है। उनकी पुण्यतिथि पर हम उनकी उल्लेखनीय जीवन यात्रा को स्मरण करते हैं, जो 26 जुलाई 1956 को समाप्त हुई, लेकिन जिसका प्रभाव आज भी उड़िया संस्कृति और स्वतंत्रता की भावना को गढ़ रहा है। हिंदी समाचार कक्ष आज के लिए बस इतना ही। नमस्कार।